आदरनी या प्राचार्य महोदय, सभी अध्याफक वर्ग, मेरे साथियों और मेरे प्यारे विध्यातियों, सभी को सूप्रभाद, आज बहुत वीशेश दिन है, क्योंकि आज हम वीधाईस हमारों का आयरजन कर रहे हैं, आज हमारा स्कूल का आखिरी दिन है, इसके बाद हम बविश के अगले पड़ाव पर पैर रखेंगे, स्कूल के बाद हम सब अलग हो जाएंगे, हम जिससे आरंब कहते हैं, वह फ्राया एक अंत होता है, और एक अंत एक आरंब को जल्म देता है, अक्सर हम जहां से आरंब करते हैं, वास्तों में वह एक अंत है, यह पंक्तिया हमें हमेशा याद रखनी चाहिए स्कूल वह स्तान है जहां पर हमने घर के पाथ सबसे ज़्यादा समय व्यतित किया है हम सभी स्कूल में अलग-अलग वर्गों से आये थे पर स्कूल में हम सब एक जैसे लगते थे क्योंकि हम सबने वर्दी पहनी ओती थी हम यहां रोते रोते आये थे और जब स्कूल छोड़ना है तब भी आखों में आसु है मैं अपने प्रधानाचार्य महोदय को धन्यवात करना चाती हूं जिन्नोंने यह स्कूल खोला और हम लोगों को घर जैसा माहोल प्रदान किया हमारे शिक्षक जिन्नोंने हमेशा हमारा भविष उजवल बनाने के कोशिश की उन्नोंने हमें अपना पूरा स्रहयोग दिया हर कदम पर हमारी साहिता की हमें अच्छे बुरे से परिचित करवाया अगर हमें कभी डांटा भी तो इसलिए कि हम सुदर्जय और अपना भविष अच्छा कर सके उन्नोंने हमें एक अच्छा प्यक्ति बनने में साहिता की है इन्नोंने हमें पढ़ाई के साथ साथ अन्या कारेकरम में भाग लेने के लिए भी प्रवसाहित किया है सिर्फ इन्ही के वज़स से हम खेल कूद में भी भाग ले पाए और राष्ट्री अस्तर पर होने वाली क्रिकेट प्रतियोगिता को जिच सके हम अपने अध्यापकों को कभी नहीं भूल सकेंगे जिन्नों ने हमें इस काबिल बनाए कि हम अब कॉलेज में प्रविश कर सके हमने अपने सहपाटियों से भी बहुत कुछ शिका है और उनके साथ बहुत मस्ती भी किये हम सब बहुत याद करेंगे स्कूल में एक साथ खाना-खाना मैं अपने जूनियर्स को भी धन्यवाद कहना चाहूंगी जिन्नों ने हमेशा हमारी साहिता की है हमारा आदर कर हमारी बातों को मारा आशा करती हूँ कि उनके जूनियर्स भी उन्हें उतना ही प्यार करे हम इस स्कूल से बहुत सुकत यादे लेकर जा रहे है गर के बाद हमने स्कूल में ही सबसे जादा वक्त बीताया है स्कूल में हमारे भविश की निव तैयार की है मैं अपने अध्यापकों को धन्यवाद और सहपाटियों और जूनियर्स को उनके उजवल भविश के लिए शुवकामनाय देती हूँ हम कभी भी अपने स्कूल और शिक्षकों को नहीं भूल पाएंगे इनके शिकाई हुए शिष्टाचा और दिकाई हुई राह हमें हमारी मंजिल हाशिल करने में सायता जडूर करेगी अंत में मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि हम जहाँ से गुजर जये महक चाये बस्तियाँ हम जहाँ टहरे वहां आबाध होंगी वादिया मेरे जगने पर सुने सब जगना संसार का और जाने पर मेरे आसू छलकने चाहिए हम सब चात्रों को आगे चल कर कुछ ऐसा कार्य करना है कि सारी दुनिया हमें सलाम करे हमारे पदचिन यहां हमेशा रहे हमारे कृत्य अनुसरन के लायक बने धन्यवाद